jee 1995 का प्रॉब्लम है। देखने में थोड़ा सा टफ लगेगा, बट हम लोग इसको बहुत ही सिंपल तरीके से करने वाले हैं। यहाँ पर आपको गिवन एक रिजिड फिक्स्ड ब्लॉक और एक सिलेंडर। नाउ सिचुएशन कुछ ऐसी है कि ये मान लीजिए आपका एक ब्लॉक का कॉर्नर है, ठीक है, एज है उसकी, और जो आपका सिलेंडर है उसकी जो एक्सिस है इस एज के साथ पैरेलल है, ठीक है। दूसरी बात यह है कि ये जो आपका सिलेंडर है उसका एक्सिस और ये एज एक ही वर्टिकल प्लेन में है, यानी कि यदि आप बहुत ही सिंप्लीफाई तरीके से देखो तो मान लो ये आपका एक बॉक्स दिख रहा है, आप साइड से देख रहे हो, और ये आपका दिख रहा है सिलेंडर, ठीक है। नाउ तो इसका जो सेंटर ऑफ मास है जहाँ से एक्सिस पास हो रही होगी वो कुछ इस सिचुएशन में, यानी कि देखो आप यहाँ पर ये एक ही वर्टिकल प्लेन में है, राइट। नाउ यानी कि जो सिलेंडर रखा हुआ है बिल्कुल उस ब्लॉक के बिल्कुल किनारे रखा हुआ है, और यदि आप थोड़ा सा पुश कर दोगे तो नीचे गिर जाएगा। सिचुएशन समझ में आ रही है। नाउ यहाँ पर सफिशिएंट फ्रिक्शन भी है, जिससे यदि आप कोई स्मॉल फोर्स लगाएँ तो यहाँ पर इसकी एज पर विदाउट स्लिपिंग मोशन होगा, सिलेंडर रोल ऑफ करेगा कैसे, विदाउट स्लिपिंग। अब आपको बताना है वो एंगल थीटा सी जो सिलेंडर रोटेट करेगा बिफोर लिविंग कॉन्टैक्ट, एक बात। दूसरी बात आपको बताना है यहाँ पर जो सेंटर ऑफ मास है उसकी स्पीड, और तीसरी बात जो आपको बतानी है आपको रेशियो बताना है kinetic energy, translatory kinetic energy का रोटेटरी काइनेटिक एनर्जी के साथ, जब थीटा आपका हो जाएगा 90 डिग्री। क्लियर है? आई होप प्रॉब्लम आपको क्लियर है। अब थोड़ा इसको समझते हैं कि आखिरकार हो क्या रहा हो, राइट। नाउ यदि आप ध्यान से देखें तो सिचुएशन कुछ ऐसी है, स्टार्टिंग में थोड़ा सा पुश दिया, राइट, तो आपको कुछ ऐसी सिचुएशन दिखी, राइट। और यदि आप इन दोनों एक साथ देखना चाहो तो सिचुएशन आपको कुछ ऐसी दिखेगी कि आपका स्टार्टिंग में ऐसे था, आपने हल्का सा पुश किया तो यहाँ पर इस पॉइंट के अबाउट ये जो सी एम था यहाँ पर देखो, यहाँ से घूम के यहाँ पहुँच गया। बात क्लियर है? यानी कि अगर यदि आपका ये एज होता है ऐसे मान के चलो, तो यहाँ पर सिलेंडर रखा हुआ तो जस्ट ऐसे रोटेट करेगा, ठीक है, यहाँ पर जो आपको दिख रहा है। आई होप आप विजुअलाइज कर पा रहे हैं। नाउ तो अब इसको सॉल्व कैसे करें, सिंपल बात है, हम लोग यूज करेंगे फ्री बॉडी डायग्राम, राइट। तो यदि आप यहाँ पर इसका सेंटर ऑफ मास को फोकस करो, ठीक है, तो ना आपको यहाँ पर क्या दिखेगा, ध्यान से देखिए, आप बहुत ही आसानी से यहाँ पर कुछ ऐसे देख पाओगे। मान लेते हैं ये इसका सेंटर ऑफ मास, ठीक है, तो एम जी इधर लगेगा क्योंकि सरफेस का ये मान लेते हैं ये आपका ब्लॉक का सरफेस है, तो यहाँ पर टच में है तो एक नॉर्मल भी दिखेगा इसको, राइट। अच्छा, अब यहाँ पे ये क्या हो रहा होगा, उसने क्वेश्चन में बोला कि स्लिपिंग नहीं हो रही है, तो क्या मिलेगा आपको, प्योर रोटेशन इस पॉइंट के अबाउट, ठीक है, क्लियर इतनी सी बात। नाउ तो यहाँ पर आप क्या क्वेश्चन लिख सकते हो, फोर्स की क्वेश्चन लिख सकते हो। देखो M G cos theta minus N is equal to M B square upon R, सीधी सी बात है, क्लियर सी बात। नाउ दूसरी बात, प्योर रोटेशन है तो B equal to omega into R, यानी कि यहाँ पर जो भी ओमेगा होगी और किस जिस भी पॉइंट की आप बात कर रहे हो, यदि आप सेंटर ऑफ मास की बात कर रहे हो तो यहाँ पर ही रेडियस आ जाएगा, राइट, तीसरी बात। तीसरी बात देखो, इस पॉइंट के बाद रोटेशन हो रहा है तो जाहिर सी बात है यहाँ पर जो एनर्जी डिक्रीज होगी, पोटेंशियल एनर्जी जो डिक्रीज होगी वो इंक्रीज हो जाएगी काइनेटिक एनर्जी। अब ये काइनेटिक एनर्जी देखो क्या हो सकती है, प्योरली रोटेशनल होगी या रोटेशन प्लस काइनेटिक होगी। नाउ तो यदि आप इस पॉइंट को फोकस करेंगे जहां पर जो विदाउट स्लिपिंग मोशन हो रहा है, तो जाहिर सी बात है आपको मिलेगी इस एक्सिस के अबाउट प्योरली रोटेशन की एनर्जी, राइट। या फिर यदि आप यहां से देखना चाह रहे हो, ठीक है, आपका ऑब्जर्वर इधर है, तो आपको रोटेशन प्लस ट्रांसलेटरी दोनों एनर्जी मिलेगी, राइट। तो ये रहा आपका ऐसे, आपको जैसे अच्छा लगे आप वैसे कर सकते हो, बट ये जो अप्रोच है वो सिंपल है, ठीक है। नाउ नाउ जैसे ही कॉन्टेक्ट छूटने वाला होगा उस सिचुएशन में ये जो आपको एन दिख रहा है ये हो जाएगा आपका जीरो। तो यहाँ पर आप कॉस थीटा की वैल्यू फाइंड आउट करोगे, उस वैल्यू को आप यहाँ पर पुट करो, राइट, ठीक है। और साथ ही इस इक्वेशन का आप यूज करोगे तो आपको मिल जाएगी बी की वैल्यू। देखिए जैसे कि आपको यहाँ पर बहुत ही आसानी से देखने से समझ में आ रहा होगा, ठीक है, क्लियर इतनी सी बात। ये आपको कॉस थीटा की वैल्यू मिल गई और इसके बाद यहाँ पर आपको v equal to R omega use करने पर एक बी मिलेगा। तो चूंकि ये जो आपका पॉइंट है, ठीक है, यहाँ से आर डिस्टेंस पर सेंटर ऑफ मास है, तो ये जो बी की वैल्यू आ रही है वो आपके सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी हो जाएगी, ठीक है, ओके। नाउ इस बी स्क्वायर का आप यूज करिए और यहाँ पर पुट करिए तो आपको यहाँ पर कॉस थीटा की वैल्यू मिल जाएगी, राइट। तो जैसे कॉस थीटा वैल्यू आपको मिलेगी यहाँ पर देखिए, आप देख सकते हो कि आपको मिल जाएगी cos theta equal to four upon seven, तो थीटा सी की वैल्यू आपको मिल जाएगी कॉस इनवर्स फोर अपॉन। अब जो सी पार्ट था उसमें आपसे पूछा गया था ये रेशियो, राइट। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि जो रोटेशन है इस एंगल के बाद फिक्स हो गया था, यानी कि जो ओमेगा है अब वो चेंज होने वाला नहीं है और ये जो आपका सिलेंडर है वो इसके एज से डिस्कनेक्ट हो गया, तो अब ओमेगा तो सेम रहने वाला है, यानी कि रोटेशन एनर्जी सेम रहने वाली है, वो चेंज नहीं होगी। रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी उतनी ही रहेगी जितनी इस पॉइंट पर कॉन्टेक्ट छोड़ने के टाइम थी। अब जब ये और नीचे आएगा तो वहां पर जो एनर्जी इंक्रीज होगी वो सारी सारी इंक्रीज हो जाएगी, होगी आपकी ट्रांसलेटरी काइनेटिक एनर्जी, राइट। यदि आप यहाँ पर कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी यूज करो, ठीक है, तो पहले तो आप यहाँ पर रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी निकाल सकते हो, सीधी सी बात है, half I C M omega square. I C M क्यों यूज किया? जाहिर सी बात है क्योंकि जो आपका सिलेंडर है अब आपके सेंटर ऑफ मास की जो एक्सिस है उसी के अबाउट रोटेट कर रहा है, राइट, और ओमेगा तो सेम ही रहने वाला है। तो यहाँ पर ये आपने कैलकुलेशन यूज किया और आपको यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी ऑफ रोटेशन मिल गई वन अपॉन सेवन एम जी, ठीक है। अब कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी आप यूज करोगे तो टोटल काइनेटिक एनर्जी यानी कि ट्रांसलेटरी प्लस रोटेशन की जो काइनेटिक एनर्जी है इंक्रीज जित-, उतनी होगी जितना डिक्रीज हुआ है पोटेंशियल एनर्जी में, राइट। तो आप यहाँ पर यदि आप यूज करो तो देखो सिलेंडर आपका पहले यहाँ पे ऐसे था, आर डिस्टेंस पे था, तो जब ये 90 डिग्री आएगा तो डिस्टेंस इसकी सेंटर ऑफ मास की कितनी कम हो गई, या इस पॉइंट से सीधी सी बात है आर कम हुई है, राइट। नाउ तो डिक्रीज कितनी हो जाएगी potential energy, M G R. Now यदि आप यहाँ पर इन वैल्यूज को पुट करो तो या-, यहाँ पर आपको मिल जाएगा कि जो काइनेटिक एनर्जी है translatory six upon seven M G R. अब आपको सिर्फ रेशियो चाहिए था तो दिस अपॉन आप दिस करो तो आपको 6 की वैल्यू मिल जाएगी। आई होप इस वीडियो से आपने बहुत कुछ सीखा होगा, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you and have a nice day.